दोस्तो आज की कहानी देश के पहले सीडियस चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किये गए जर्नल विपिन रावत जी को बहादुरी और देशभक्ती का जज़बा इनके पिता से विरासत में मिली थी जर्नल विपिन रावत जी का जन्म 16 मार्च 1958 को उत्राखंड के पाउरी में गढ़वाली परिवार में हुआ था जर्नल विपिन रावत जी का परिवार कई पीडियों से सेना में देश की सेवा करता आया है जर्नल बिपिन रावत जी पहली बार 16 डिसेंबर 1978 में 11 गोर्खा राइफल की पाचवी बटालियन में कमिशनर हुए थे उनके पिता स्री लश्मन सिंग रावत जी भी कभी इसी बटालियन का हिस्सा थे वो सेना में लेटेन जर्नल के पत पर जाकर रिटायर हुए थे पिता से मी विर्यासत में मिली देश भक्ती और बहादुरी से उन्होंने उरी जम्मू कस्मीर सोपोर आधी जगों पर सेना में मेजर करनल और बिगेडियर आधी पोस्ट पर सालों तक सेना में अपनी सेवा दी एक सेप्टेंबर 2016 को उन्हें सेना में वाइस चीफ ओफ आर्मी स्टाफ बनाया गया जिसके बाद सरकान ने देश का 27 आर्मी स्टाफ बनाया जर्नल विपिन रावत जी की कुसलता और तजूर्बे को देखते हुए सरकान ने उन्हें 1 जनवरी 2020 को देश का पहला सीडियर चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किया था इसके पहले देश में सीडियर जैसी कोई पोश्ट नहीं थी चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ वो पोश्ट है जो सीदे सरकार को सेना के बारे में सला देती है इसमें नौ सेना वायू सेना और थल सेना तीनों ही सम्मिलित होती है लंबे समय से इस बात को महसूस किया जा रहा था कि एक ऐसा पदब होना चाहिए जो तीनों ही सेवाओ के बीच एक चैन का काम करे इसके लिए सरकार ने सीडियर चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ के पोश्ट की स्थापना की और जर्नल बिपिन रावज जी ही थे जिन्हें देश के पहले सीडियर चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ के रूप में चुना गया था जिसमें उन्हें सेना में रहते हुए कई सारे मैडलों से सम्मानित भी किया गया था जिसमें परम विसिष्ट सेवा मेडल, उत्तम युद्ध सेवा मेडल, अति विसिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल, सेना मेडल और विसिष्ट सेना मेडल आदि सामिल है दोस्तो ऐसे सूर्विर ओफिसर्स के लिए एक लाइक तो बनता ही है जिनोंने कई प्यूरी तक सेना में अपने सेवा करने की भूमी का तहे दिल से निभाई हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंड़ जैहिंड़ और।